दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जब ये चुनाव होते हैं, चुनाव प्रचार चल रहा होता है, तो कई बार चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों को भी नहीं पता चलता कि अंदर खाने उनके मतदाताओं के मन में आखिर चल क्या रहा है। मतदाता की जो अपेक्षाएं रहीं पिछले दस सालों में faridabad में, उन पर भाजपा सरकार खरी नहीं उतरी, ऐसा बहुत सारे मतदाताओं का, faridabad के मतदाताओं का मानना है। यूं तो बहुत सारे आरोप हैं, चाहे वो महंगाई का हो, चाहे बेरोजगारी का हो, चाहे अपराधों का हो, और बहुत सारे जो रोजाना अखबारों में आ रहे हैं, कांग्रेस भी बता रही है। लेकिन एक मुद्दा ऐसा है जो faridabad के भाजपा उम्मीदवारों के लिए जी का जंजाल बनता नजर आ रहा है। तो वो दोस्तों, वो क्या मुद्दा है? वो है faridabad का स्मार्ट सिटी की घोषणा होना, जो प्रधानमंत्री ने वर्षों पूर्व की थी, और उसके अनुसार पाँच सालों में यानी 2022-23 तक faridabad स्मार्ट सिटी बन जाना था। और स्मार्ट सिटी का मतलब होता है कि जिसमें हर तरीके की सुविधाएं, जो जन सुविधाएं होती हैं, चाहे वो सड़कें हैं, चाहे पीने का शुद्ध पानी है, चाहे पा-, बरसाती पानी के निकासी का है, चाहे नालों की सफाई है, चाहे सीवरेज का सिस्टम को शुद्ध सही करना है, या जो, अ, सड़कों के किनारे शहर में बिजली के खंभे लगे होते हैं और जब आंधी तूफान आता है, बारिश आती है, तो बिजली कई कारणों के चलते, टेक्निकल कारणों के चलते काट दी जाती है। और इसलिए घोषणा ये की गई थी कि ये, अ, बिजली के तार और खंभे नहीं रहेंगे, सारी अंडरग्राउंड वो चले जाएंगे, और जिससे कि, बिजली जाएगी नहीं, कट ऑफ नहीं होगा, दर्जनों बार जो बिजली चली जाती है वो सब सिस्टम ख़त्म हो जाएगा और faridabad के लोगों को, लाखों लोगों को पीने की स्वच्छ पानी, पीने के स्वच्छ पानी की भरपूर व्यवस्था होगी। सड़कें चमाचम होंगी, सब जगह कैमरे लगे होंगे, अपराधों पर नियंत्रण हो जाएगा और सीवरेज में नई मोटे पाइप डाले जाएंगे जिससे कि सीवरेज लबालब ना भरें और उनसे गंदगी, मच्छर, कीड़े मकोड़ों के कारण कई प्रकार की बीमारियां ना हों। तो यानी एक, एक ऐसा स्मार्ट सिटी जैसे कि यूरोप के सिटी होते हैं, अमेरिका के सिटी होते हैं, ऐसी परिकल्पना स्मार्ट सिटी के रूप में दी गई थी। लेकिन दोस्तों, वो जो समस्याएं थीं जो स्मार्ट सिटी के कारण समस्याओं का समाधान होना था लाखों लोगों की, वो नहीं हो पाई। और वो क्या समस्याएं थीं, हम उसके लिए एक डिटेल न्यूज़ लैंड्री की बाई कर्टसी एक वीडियो आपको दिखाने जा रहे हैं, जिससे कि faridabad के लाखों लोगों को ये पता चल जाएगा कि स्मार्ट सिटी का कंप्लीट ना होना, स्मार्ट सिटी की घोषणाओं पर सरकार का खता, खरा ना उतरना और कई सी, कई सौ करोड़ लो, कई सौ करोड़ रुपयों की बंदर बांट कथित रूप से होना, भ्रष्टाचार इस मामले में होना, पूरा पैसा लगा दिया गया जो आवंटित था, लेकिन शहर की हालत आज भी वही है, बल्कि बदतर है जो स्मार्ट सिटी घोषणा होने से पहले थी।
यहाँ पर मैं डेली आता हूँ और यहाँ पर ये सात आठ सालों से इसका पहले तो थोड़ा सा ठीक था, जब से स्मार्ट सिटी के अंडर में ये आया है, इसके ये सड़कें सी बनाई हैं अंदर में और इनके इससे भी जो है और ज़्यादा बेहतर ख़राब हो गया है। ये पानी से इतनी सड़ी हुई है क्योंकि अंडरपास का पानी जो भी जितना भी आता है बरसातों में वो सारा इसी के अंदर फेंक दिया जाता है। बहुत बुरी बदबू, कोई बैठ भी नहीं सकता, कोई आ भी नहीं सकता इसमें। जब
यहाँ पे लोग ऐसे बैठते हैं, मतलब सही ढंग के नहीं रहते। आप थोड़ा सी अंधेरा गिरने पे बहुत सारी इसमें लाइटें भी ख़राब हैं, एक्सरसाइज की सारी मशीन ख़राब है इसमें, कहीं बैठने की भी जगह नहीं है, बस वहीं दो तीन है बस।
पहले सारी सुविधा थी, नल, हेड पंप, नल वल सब चीज़ लग रही, अपने कुआं वगैरह सब चीज़, अब तक कुछ भी ना। पीने का पानी इतना गंदा आ रहा ना, कसम से खा रहा हूँ मैं, बिल्कुल काला पानी एकदम।
भैया हमारे यहाँ पे कोई काम नहीं हुआ। अगर कानूनी उसमें कागज़ों में देखोगे तो सब काम हुआ पड़ा है, और गांव में अंदर आके देखोगे कुछ भी काम नहीं हुआ है यहाँ पे। यहाँ पे तुम पानी का ले लो कि हमारे यहाँ पानी जाता है, पानी का ऐसा है हर दूसरे तीसरे दिन ट्वेल्व से पानी आता है, ट्वेल्व भी ख़राब, अगर उसे चलाएंगे भी तो उसमें भी नरक आता है।
दो साल से ये कीचड़ में, गंदगी में रह रहे, परेशान हो रहे, बीमार पड़ रहा आदमी। इस गली को सही करवाओ। और क्या कह रही हैं, बच्चे गिर रहे हैं, पड़ रहे हैं, ये गंदगी पानी नाली का भर के घर में घुस रहे हैं।
एक और साथ में इसमें बात जोड़ देता हूँ, वो भी हम वीडियो आपको दिखाएंगे कि गत गत दिवस उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी की एक जनसभा डबुआ सब्जी मंडी, जो थोक की भी और परचून की भी सब्जी मंडी है, faridabad की सब्जी सब्जी मंडी है, और हजारों लोग वहाँ पर सुबह से ही सब्जी का धंधा करने आ जाते हैं, होलसेल वाले, परचून वाले। लेकिन दोस्तों, हमने पिछले दिनों वहाँ की स्थिति दिखाई थी सब्जी मंडी की, नरक था, साक्षात नरक था। वो वीडियो भी हम आपको दिखाएंगे और बताएंगे कि भाजपा की या भाजपा सरकार की कथनी और करनी में कितना अंतर है। और योगी जी जो आए, वो जिन तरीके के भाषण के लिए प्रसिद्ध हैं, हिंदू हिंदू मुसलमान ये वो, तो वो भी यहाँ कर गए। और जो मेवात में दंगे हुए थे और वो शख्स आज चुनाव लड़ रहा है, उस पर F I F I R दर्ज है, शायद कई मामले दर्ज हैं। हिंदू मुस्लिम करने की जो मेवात क्षेत्र में कोशिश की गई थी, जो मुस्लिम बाहुल्य है, हालांकि हरियाणा के समाज ने, हमें हरियाणा की छत्तीस बिरादरी ने उसका विरोध किया और भाजपा की ये चाल कामयाब नहीं होने दी। हिंदू मुस्लिम भाईचारे को बना कर रखा गया और यहाँ तक कि किसानों ने, जाट समुदाय ने, मजदूरों ने ये कहा था कि भाजपा ने यदि यहाँ मुसलमानों के खिलाफ कोई नफरत का बीज बोया, बोया और अभियान चलाने की कोशिश की तो किसी भी कीमत पर हम होने नहीं देंगे, हिंदू मुसलमान भाईचारे को ख़त्म नहीं होने देंगे। हम सब एक हैं, हम सब भारतीय हैं, सब यहीं के नागरिक हैं। और भाजपा हरियाणा के लोगों की या faridabad के लोगों की जो असली समस्याएं हैं उन पर ध्यान ना देकर, उनका समाधान ना करके और चुनाव जीतने के लिए faridabad में भी योगी जी को नफरत के भाषण देने के लिए बुलाया गया। लेकिन जो सब्जी मंडी की असली दुर्दशा थी, नर्क था, उसको छिपाया गया टेंटों के पीछे, जिससे कि नेताओं को ना पता चले, हरियाणा के लोगों को पता ना चले, दुनिया को ना पता चले कि विकास के नाम पर क्या हो रहा है। और मतदाताओं का मूड बदलने के लिए, अपने पक्ष में करने के लिए हरियाणा में भी नफरत के बीज बोने के प्रयास किए जा रहे हैं। और जो मेवात के दंगों में वांछित अपराधी था, उसके खिलाफ मुकदमे हैं, एफआईआर हैं, वो भी योगी जी के साथ खड़ा नजर आया faridabad की जनसभा में। इसीलिए पर्दे के पीछे मेवात में हिंदू मुस्लिम झगड़ा कराने के पीछे कौन था, उसका भी पर्दाफाश योगी जी की जनसभा में हो गया। तो दोस्तों देखते रहिए Desh Rojana. तो हम जो हमने कहा कि न्यूज़ लॉन्ड्री की एक वीडियो भी हम दिखाएंगे और सब्जी मंडी का जो नर्क छिपाया गया जहां पर योगी जी की जनसभा कराई गई, वो भी हम आपको नज़ारे दिखाएंगे कि क्या, अ, faridabad की जनता के साथ छल किया जा रहा है। और जब आप ये सारी रिपोर्ट देखेंगे तो आपकी आंखें खुल जाएंगी। हालांकि भाजपा ये सब छिपाने की कोशिश कर रही है, लेकिन दोस्तों सच तो बाहर आ ही जाता है। तो देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं कल फिर किसी नए मुद्दे के साथ नए एपिसोड में। जय हिंद, जय भारत, जय संविधान।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।